ये चॉइस का मामला है। उन लोगों को आप क्या कहेंगे शाइस्ता अंबर?
अमन, क्या मुझे आपके इससे कंटिन्यू?
आ रहा हूं एक मिनट। शाइस्ता अंबर जी,
मैं सिर्फ कहूंगी कि जो हमारे इस्लाम या सनातन धर्म की मेन स्पिरिट के अगेंस्ट जा रहे हैं, उनको सही दिशा में लाने का सब देश के लोगों को जरूरी है कि आपस में आपसी सौहार्द हो। स्वामी विवेकानंद जी की उस उपदेश और उस निर्देश और इस शिक्षा का पालन करें कि स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था, वो सनातन धर्म के विश्व गुरु हैं, पूरी दुनिया में आज तक कोई ऐसा स्वामी विवेकानंद जी जैसा कोई पैदा नहीं हुआ संत जो कह रहा है कि हमारे देश, हमारी मातृभूमि में दो आंखें हैं, एक हिंदू एक मुस्लिम। अगर हमारी मातृभूमि की एक आंख को चोट पहुंचेगी तो दूसरा आंख रोएगी। तो सनातन धर्म और इस्लाम का धर्म एक मोहब्बत और प्यार, आपसी सौहार्द की टीचिंग देता है, शिक्षा देता है, ना कि अपना अपना धर्म चिल्ला करके तालिबानी मानसिकता की तरह से कट्टर होकर औरतें कुर्बान की जा रही हैं, औरतें भी परेशान हो रही हैं, बेटियां कुर्बान हो रही हैं। ये लड़कियों को, लड़कों को सियासत कर दिया है, राजनीतिकरण कर दिया है, hijab और भगवाकरण करके।
लेकिन सरवर साहब दुख इस चीज का है कि
ये राजनीति है।
अमन, आप
hijab की
हमारे देश की
कुछ कहना
लड़ाई,
असल स्पिरिट ये नहीं
चाहते हो?
फिर आ रहा हूं अंबर भाई,
है। हमारे देश के असल स्पिरिट हमारा संविधान है, हमारा राष्ट्रहित है, हमारा देश हित है, हमारा संविधान है।
सरवर भाई, सरवर भाई, जो शाइस्ता जी कह रही हैं वो इसलिए गंभीर है क्योंकि लड़ाई hijab की लड़ी जा रही है महिला अधिकार के नाम पे कि बच्चियों को पहनना है, उनका मन है, उनकी चॉइस है, उनकी मर्जी है। एक बड़ी चॉइस की चिंता हो रही है कथित मौलानाओं को अभी अभी वैसे नहीं होती, मुस्लिम बेटियों की चॉइस की इतनी चिंता होती तो इतनी सारी चीजें हैं, वहां कभी चॉइस की चिंता नहीं होती। लेकिन अब चॉइस वाकई में मुस्लिम बेटियों की चॉइस की चिंता है या अपनी चिंता है? सरवर साहब
नहीं, देखिए, इसमें बड़ा ही विचित्र मामला बन गया है। मुस्लिम समाज तो अपने आप को लग रहा है जैसे लीडरलेस समाज बन गया है। जो लोग भी अगुवाई करने वाले हैं वो ईमानदारी से काम नहीं कर रहे हैं।
वो तो कहते हैं hijab हटेगा आवारगी बढ़ेगी।
और नहीं, मैं यही तो कह, मैं
Shafiqur Rahman Barq वो कहते हैं खुले ऐसे आप घूम नहीं सकते भाई, वो आवारगी बढ़ेगी। अरे आवारगी बढ़ेगी, जिसकी नजर में प्रॉब्लम है उसको वो चश्मा लगाएगा, उसका इलाज करिए, बच्चियों को थोड़ी ना ढक देंगे।
आ, अमन जी, अमन जी, अमन जी, अभी शाइस्ता बहन कह रही थी और नहीं,
मतलब कोई चोरा चक्का बाहर घूम रहा है, अगर वो कोई मर्डरर बाहर घूम रहा है तो हम घर में बैठ जाएंगे, उसको अंदर करेंगे ना भाई, वो नजर का दोष है तो उनको ढकेंगे।
बिल्कुल मैं यही कह रहा हूं कि जो परसेप्शन इस्लाम के बारे में दिया गया कि मर्द जो है वो एकदम मालिको मुख्तार है और औरत गुलाम है, बिल्कुल इस्लाम में ऐसा नहीं है, कहीं नहीं है।
नहीं है।
इसकी तशरीह और तस्वीर दोनों गलत पेश की गई है।
हम्म।
वो चाहे किसी भी मैटर में बार बार तलाक का नाम आ जाता है। मैं अब अभी hijab पर ही आप बात करें तो जहां जहां पर्दे का अगर कहा गया कि ऐ माने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म अल्लाह ने दिया कि अपनी औरतों को कहो कि जब वो बाहर निकलें तो सर पर चादर रख लिया करें। तो मर्दों के बारे में भी बेशुमार अहकाम हैं कि वो भी अपनी निगाहों को झुका कर रखें, अपना रिश्ते का ख्याल रखें और महरम औरतों का ख्याल रखें, कहाँ माँ का ख्याल रखें, मतलब तमाम तर जिम्मेदारियां दोनों तरफ दी गई हैं। तो आप किसी पर्टिकुलर सिर्फ औरत औरत करके आप औरत को कटघरे में ला रहे हैं, अपने आप को सुप्रीम बॉस बन के घूम रहे हैं, ऐसा इस्लाम ने नहीं कहा।
अमन, मैं कुछ कहना चाहती हूँ।
एक बात आखिरी में, अभी अंबर बहन ने सनातन धर्म हिंदुत्व की बात की, सारा पैनलिस्ट सर पढ़ा लिखा है, मैं अब कह रहा हूं जहां इस्लाम को आप पेश करते हैं जरा सा मीसाक मदीना भी पेश किया कीजिए और जरा सा सुलह हुदैबिया पे पेश किया कीजिए, सारा मसला हल हो जाएगा।
ट्वेंटी सेकेंड्स, ट्वेंटी सेकेंड्स। अंबर, अंबर अब आप बोलिए, सारी पाबंदियां महिलाओं के लिए थोड़ी ना है भाई।
अंबर, आज मैं एक इंपॉर्टेंट बात कहना चाह रही हूँ, क्योंकि आज जो महिलाओं के अधिकारों की बात हो रही है, आज supreme court में एक सबसे पहला जो कोर्ट में केस था वो हमारी याचिका थी यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर, जो महिलाओं के अधिकारों की बात आ रही है।
हम्म,
आर्टिकल 44 डायरेक्टिव प्रिंसिपल जो कहता है कि इस देश में सबको समान अधिकार होने चाहिए, हर एक नागरिक को समान अधिकार सुनिश्चित करता है हमारा देश का संविधान। लेकिन भारत की मुस्लिम महिलाओं को आ, उनके मजहब के नाम पर उनके ऊपर पर्सनल लॉज उनके ऊपर लादे हुए, जिसमें उनके समान अधिकारों से उनको वंचित रखा जाता है।
अधिकारों से वंचित रखा जाता है भाई।
फिर बात आ जाती है कि ये हमारा अकीदा है, मजहब है। मजहब हो सकता है कि आपको निकाह कैसे करना है, लेकिन किस तरह से उस औरत को तलाक देनी है ये मजहब नहीं है, ये महिला अधिकार है, ये मानव अधिकार है। और ऐसे अनगिनत अधिकार, चाहे गोद लेने की बात हो, चाहे जायदाद का हिस्सा हो, चाहे उनकी मेंटेनेंस की बात हो, चाहे उनका, चाहे उनकी मेहर की बात हो, ऐसे कितने अधिकार हैं जिनसे महिलाओं के अधिकारों को वंचित किया जा रहा है, लेकिन उसकी कोई बात ही नहीं करता, ना उसमें कोई बहस हो रही है।
ठीक है दानिश, ठीक है दानिश, ट्वेंटी सेकेंड दानिश मुझे वाइंड अप करना, आपको ट्वेंटी सेकेंड दे रहा हूं। दानिश, दानिश, दानिश ट्वेंटी सेकेंड आपको वाइंड अप करना है जल्दी से। दानिश कुरैशी, दानिश भाई ट्वेंटी सेकेंड्स।
जी जी देखिए, सबसे पहली बात तो मैं आपको कहूँ कि हमारे यहाँ जो मोहतरमा बैठी थी वो बात चल रही थी hijab पे और ले आई सनातन धर्म पे और इस्लाम धर्म पे, छोड़िए उसको। मैं अभी पैनल पे जो बैठे हैं उनसे पूछना चाहता हूँ, मुझे दस नाम ऐसे बता दीजिए जिनके साथ में पॉलीगेमी का मामला हुआ हो, या दस नाम ऐसे बता दीजिए जिनके साथ में हलाला का इश्यू हो। बता दीजिए आप मुझे, बताइए, मैं भी तो सुन लूँ दस नाम, मुसलसल दस नाम।
बहुत हैं दानिश भाई, बहुत हैं, बहुत है दानिश भाई,
अंबर जी आप बता दीजिए, बहना अरे
ईमेल आईडी भेज दीजिएगा, मैं
बच्चियां तो
मैं भी सुन लूँ,
आपको लिस्ट दे
खुलकर सामने नहीं आ
अमन भाई सुन
दूंगी।
सकती।
लो, बोलिए ना आप, बोलिए बोलिए, नहीं बोलिए
आपने नाम पूछे थे इसलिए बता रहा था।
अरे मेरे पास केसेस
बोलिए आप बोलिए।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
है भैया, मेरे पास दुनिया भर के पूरे देश में से।
सौ बात की एक बात।